गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स। तो Prelims Booster का पहला टॉपिक देखते हैं हम, जो कि है फाइव जी ट्रायल्स। तो डिपार्टमेंट ऑफ टेलीकम्युनिकेशंस जो है उसने अप्रूव कर दिए हैं कि जो टेलीकॉम सर्विसेज सर्विस प्रोवाइडर्स हैं हमारे, वो फाइव जी टेक्नोलॉजी के ट्रायल्स अब इंडिया में कर सकते हैं। ठीक है, तो इसमें आप देखोगे ना तो आपको नोकिया, एरिक्सन या इवन इंडिया के जो जैसे एयरटेल, जियो, इन सबको जो है वो अप्रूव किया है, उन सबको एक तरह से परमिशन दी है कि आप फाइव जी टेक्नोलॉजी के ट्रायल्स कर सकते हो। उसमें से कॉन्स्पिक्यूसली चाइनीज़ जो जाइंट्स हैं जैसे कि हुआवे, वो मिसिंग है, उनको इसका मतलब परमिशन नहीं मिली है। देयर वॉज अ डिबेट कि क्या इंडिया जो है चाइनीज़ टेक्नोलॉजी जाइंट्स को जो है वो इंडिया में फाइव जी टेक्नोलॉजी की ट्रायल्स के लिए परमिशन देगा या नहीं देगा। तो अब वो क्लियर हो गया, रिटर्न फॉर्मेट में क्लियर हो चुका है कि इंडिया ने जो है वो परमिशन उनको नहीं दी है। ठीक है, सिर्फ इंडियन कुछ वेंडर्स को परमिशन मिली है जैसे कि एयरटेल, जियो जो कि कोलैबोरेट कर रहे हैं ऑफकोर्स, और गवर्नमेंट बेस्ड जो है जैसे सी डॉट मैकेनिज्म या जो है हमारे फाइव जी आई टेक्नोलॉजी वाले जो I I T Madras, I I T Hyderabad, ये सब मिलके कुछ जो है इंस्टीट्यूट जो फाइव जी आई टेक्नोलॉजी की बात कर रहे हैं, उनको परमिशन दी है ट्रायल्स करने के लिए। ठीक है, तो अब ये सारे टेलीकॉम सर्विस प्रोवाइडर्स को कहा है कि सिर्फ अर्बन एरियाज़ में आप जो है ट्रायल्स मत करते रहना, हमको रूरल और सेमी अर्बन एरियाज़ में भी ट्रायल्स करने हैं ताकि पता लग सके हम हमारी जो कवरेज है वो वहाँ पर भी पता लग सके। और फाइव जी आई टेक्नोलॉजी जो हमारे I I T Madras, I I T Hyderabad और ये सीविट, ये मिलकर जो बेसिकली फाइव जी जिसको हम टेस्ट बेड कहते हैं, वो टेक्नोलॉजी जो ये इन तीनों ने मिलकर बनाई है, उसका भी जो है ये ट्रायल कर रहे हैं। ठीक है, तो ये जो टेस्ट बेड टेक्नोलॉजी है ये बेसिकली जो हमारा L T, L T E होता है उसी की फॉर्मेट में ये एक टेक्नोलॉजी है, जिससे कि जो कवरेज है, जो आपकी जो फोर जी में भी होता है ना एल टी ई, तो उसकी भी कवरेज बहुत ज़्यादा होती है। तो इसकी भी जो कवरेज को बढ़ाने के लिए इंडिया ने फाइव जी की एक तरह से एल टी ई आप मान लो टेक्नोलॉजी जो है वो ट्राई की थी। ठीक है, उसके ऊपर डेवलपमेंट हो रही थी। दो हज़ार अठारह में इसको अप्रूव किया गया था इस डेवलपमेंट को, और तब से ये आई I T Madras और ये सीविट और ये आई I T Hyderabad मिलके इस टेक्नोलॉजी पे काम कर रहे थे। उसको इंटरनेशनल टेलीकम्युनिकेशंस यूनियन ने भी अप्रूव कर दिया था। तो इस फाइव जी आई टेक्नोलॉजी के भी ट्रायल्स होंगे और जो टेलीकॉम सर्विस प्रोवाइडर्स को है कहा गया है कि आप ये फाइव जी जो आई टेक्नोलॉजी है इसके भी आप ट्रायल्स करना है। ठीक है, अब फाइव जी टेक्नोलॉजी क्या होती है और वो कैसे डिफरेंट है। जो फिफ्थ जनरेशन टेक्नोलॉजी है वो लेटेस्ट अपग्रेड है हमारी लॉन्ग टर्म एवोल्यूशन जो मोबाइल ब्रॉडबैंड नेटवर्क्स में। ठीक है, तो फोर जी का जो नेक्स्ट वर्जन है वो फाइव जी है। ठीक है, ये तीन बैंड में वर्क करता है। सबसे पहला बैंड है low band spectrum. Low band spectrum में क्या होता है कि आपकी कवरेज तो बहुत ज़्यादा अच्छी होगी इसकी, मतलब बहुत जो है आपको एक्सपेंडेड एरिया कवर जो है वो कवर करेगा लो बैंड स्पेक्ट्रम में, लेकिन स्पीड एज़ कंपेयर टू जो बाकी स्पेक्ट्रम के बैंड्स हैं उनमें थोड़ी सी कम होगी। मतलब फाइव जी के केस में तो वो कम स्पीड भी बहुत ज़्यादा है, मतलब हंड्रेड एम बी पी एस की स्पीड आएगी। ठीक है, अब मिड बैंड स्पेक्ट्रम जो है उसमें स्पीड्स तो ज़्यादा होंगी लो बैंड स्पेक्ट्रम के के कंपैरिजन में, लेकिन लो बैंड स्पेक्ट्रम के कंपैरिजन में ही जो है वो कवरेज एरिया थोड़ा कम होगा। तो आप देख रहे हो कि जब लो बैंड स्पेक्ट्रम में क्या है कि स्पीड कम है लेकिन कवरेज ज़्यादा है, तो मतलब अगर आपको स्पीड ज़्यादा चाहिए तो आपको कवरेज भी कम कम जो है वो मिलेगी, ठीक है। अब ऐसे ही हाई बैंड स्पेक्ट्रम में भी है कि लिमिटेड सी कवरेज है, बहुत कम कवरेज है, लेकिन सिग्नल पेनिट्रेशन की जो स्ट्रेंथ है वो बहुत अच्छी है और उसकी स्पीड भी ऑलमोस्ट ट्वेंटी जी बी पी एस की स्पीड आती है, ठीक है। तो उस जो कवरेज जितनी कम होगी उतनी ही ज़्यादा, जितनी ज़्यादा स्पीड होगी उतनी कवरेज ऑटोमेटिकली कम मिलेगी, ठीक है। तो low band spectrum, mid band spectrum, high band spectrum, इसमें जो मिड बैंड स्पेक्ट्रम है वो कहा जा रहा है कि हमारी इंडस्ट्रीज और स्पेशलाइज्ड फैक्ट्री जो है उसके लिए ये बेटर होगा। तो फाइव जी का जो हमारा ट्रायल्स चलेंगे वो मोस्टली लो बैंड और मिड बैंड में, में दोनों में चलेंगे, लेकिन मिड बैंड को कमर्शियल यूज़ के लिए जो है वो यू जो है वो अप्रूव किया गया है, ठीक है। सिग्निफिकेंस क्या है फाइव जी टेक्नोलॉजी की? बहुत हाई स्पीड इंटरनेट मिल रहा है इसमें, तो ऑटोनॉमस कार्स चलाने में, ड्रोन्स का यूज को चलाने में, remote health care, telemedicine, robotic surgery, ये सारी चीज़ों में जो है जो हमारे को फाइव जी बहुत हेल्प करेगा। Precision agriculture, real time management कर सकते हैं हम अपने क्रॉप्स और फील्ड्स की। आपको डेटा जो है वो रियल टाइम फॉर्मेट में मिलेगा बिकॉज हाई स्पीड है, तो आपको जो है वो डेटा में लैग नहीं होगा, ठीक है, डेटा ट्रांसफ़र में। वर्चुअल रियलिटी और इंडस्ट्रियल जो है इंडस्ट्रियल ऑटोमेशन, इसमें भी जो है वो बहुत आपको हेल्प मिलेगा because of high speed internet. और भी बहुत सारे एरियाज़ हैं जहाँ पर इसकी एप्लीकेशन हो सकती है। बेसिकली आप इंटरनेट का जब भी, भी स्पीड को आप देखोगे जब ज़्यादा है तो उसका आप कहाँ कहाँ यूज़ कर सकते हो, तो वो सारे एरियाज़ में इसकी एप्लीकेशन जो है वो जो है वो अच्छी होंगी, ठीक है। अब फाइव जी जो है उसमें जो है टेन टाइम स्पीड आती है फोर जी की, और उसमें three times greater spectrum efficiency है, ठीक है, और अल्ट्रा लो लेटेंसी है। लेटेंसी का मतलब क्या होता है? लेटेंसी का मतलब होता है डाटा ट्रांसफ़र करने की जो स्पीड होती है उसमें कोई लैग नहीं होना चाहिए। तो लेट कम अल्ट्रा लो लेटेंसी मतलब बहुत ही कम, बहुत ही लिमिटेड सा लैग होगा डेटा की ट्रांसफ़र में, ठीक है। ऐसे टू जी में थोड़ा में ज़्यादा होता है लेटेंसी, मतलब बहुत टाइम लगता है डेटा ट्रांसफ़र होने में, थोड़ा सा लैग आता है, एक डेटा गया तो उसके बीच में जो दूसरा डेटा जब ट्रांसफ़र होना है तो थोड़ा सा लैग जो है वो ज़्यादा होता है। लेकिन फाइव जी में अल्ट्रा लो लेटेंसी होगी as compare to other its और इट्स प्रीवियस जो प्रेडिसेसर्स हैं बेसिकली, ठीक है। तो फोर जी, थ्री जी या टू जी के मुकाबले फाइव जी में अल्ट्रा लो लेटेंसी है। नेक्स्ट टॉपिक हमारा है जो कि एक बहुत बड़ा कंसर्न आ गया है हमारे सामने कि कोविड हमको एशियाटिक लायंस, जो हमारे नेहरू जूलॉजिकल पार्क में जो कुछ एशियाटिक लायंस हैं, एट रादर एशियाटिक लायंस हैं, उनको वो कोविड पॉजिटिव मिले हैं। तो इसको कंफर्म किया है गवर्नमेंट ने कि उनके टेस्ट किए गए थे और पता लगा कि वो कोविड पॉजिटिव निकले, ठीक है। तो उनकी जो इन्फेक्शन है by chance by the मतलब कि आप सोच सकते हो कि कोई वेरिएंट ऑफ कंसर्न से उनको इन्फेक्शन नहीं हुई है, मतलब कि उनको कोई डबल म्यूटेंट यूके स्ट्रेन या कोई ऐसा कोई जो वेरिएंट ऑफ कंसर्न है हमारे लिए, उससे कोई इन्फेक्शन उनको नहीं हुई है by the grace of God. और वो बिहेव भी बिल्कुल नॉर्मली कर रहे हैं। रेस्पिरेटरी ऑफ कोर्स डिसऑर्डर्स हैं उनको, डिसऑर्डर हो रहा है उनको, लेकिन वो खाना खा रहे हैं ठीक से और उनका बिहेवियर नॉर्मल है अभी तक, ठीक है। उनके ऊपर ठीक से नज़र भी रख रही है सेंट्रल जू अथॉरिटी और जो है प्रिवेंटिव मेजर्स लिए जा रहे हैं, ठीक है। अब ह्यूमन टू एनिमल ट्रांसमिशन को देख लेते हैं। अब स्टडीज़ कहती हैं कि टू थर्ड्स ऑफ एग्जिस्टिंग और इमर्जिंग जो इन्फेक्शियस डिजीजेज हैं जो कि जूनोटिक हैं, वो एनिमल्स और ह्यूमंस में आप एक दूसरे में ट्रांसफ़र हो सकती हैं, ठीक है। जो ह्यूमन जो ह्यूमंस से एनिमल्स में ट्रांसफ़र होती हैं उनको हम कहते हैं एंथ्रोपोजूनोटिक इन्फेक्शंस, ठीक है। तो ये टर्म याद रखो, ये आपके एग्जाम के लिए इस बार जो है वो इंपॉर्टेंट हो जाएगी, क्योंकि ह्यूमन से एनिमल में जब ट्रांसमिशन हो रहा है किसी भी वायरस का, उसको हम कहते हैं एंथ्रोपोजूनोटिक। एंथ्रो वर्ड आपका ह्यूमंस के लिए यूज़ होता है, जूनोटिक आपका एनिमल्स के लिए यूज़ होता है, तो अब इसको याद रखने के लिए ये ऐसे याद रख सकते हो, ठीक है। तो ह्यूमन से एनिमल्स में जो ट्रांसमिशन हो रहा है डिजीज़ का, उसको हम एंथ्रोपोजूनोटिक कहते हैं। तो ये देखा गया है कि बहुत सारे नीपा वायरस के केस में, एबोला, सार्स, मर्स, सब के एवियन इन्फ्लुएंजा, इन सब केसेस में देखा गया है कि ह्यूमन से एनिमल्स में भी ट्रांसफ़र हो रहे हैं वायरस, ठीक है। तो इसलिए हमको ज़रूरत है कि हम अपनी जो है हेल्थ सिस्टम ऐसा बनाएं जिसमें इन्वायरमेंट, एनिमल्स और ह्यूमन हेल्थ तीनों को जो है इंटरकनेक्टेड लिंकेजेस जो है हम एस्टेब्लिश कर पाएँ। अगर आप सिर्फ एनिमल्स को छोड़ दोगे, सिर्फ ह्यूमन हेल्थ के ऊपर फोकस करोगे तो हम तो भी हम बच नहीं पाएंगे। अगर आप एनवायरनमेंट को छोड़ दोगे और इन दोनों के ऊपर फोकस करोगे तो भी हम बच नहीं पाएंगे, because environment में से डिजीजेज इमर्ज होती रहेंगी। तो हमको तीनों के ऊपर ही इकट्ठे साइमल्टेनियस जो है वो तरीके से ध्यान देना ही पड़ेगा, ठीक है। अब नेक्स्ट हम देखते हैं कि सेंट्रल जू अथॉरिटी क्या है। ये एक स्टैट्यूटरी बॉडी है जिसको एनवायरनमेंट मिनिस्टर चेयर करते हैं। ये गाइडलाइंस बनाते हैं, रूल्स बनाते हैं जिससे कि एनिमल्स को एक जू से दूसरे जू में ट्रांसफ़र किया जा सकता है नेशनल लेवल पे और इंटरनेशनल लेवल पे भी, ठीक है। अब चेयरमैन तो इसके जो है वो एनवायरनमेंट मिनिस्टर होते हैं, लेकिन इसमें दस मेंबर्स और एक मेंबर सेक्रेटरी भी होते हैं। और एनवायरनमेंट मिनिस्ट्री के जो मेंबर्स हैं वो होंगे इसमें, और एन जी ओज़ के जो या नॉन गवर्नमेंट एक्सपर्ट्स भी इसके अंदर मेंबर मेंबर्स बन सकते हैं, मोस्टली जो कि वाइल्ड लाइफ कंजर्वेशनिस्ट या फिर रिटायर्ड फॉरेस्ट ऑफिसर्स होते हैं। अब जूज़ को generally wild life protection act 1972 के अंदर जो है वो आ, उन उसके अंदर जो है उनको रेगुलेट किया जाता है। हमने एक नेशनल जू पॉलिसी भी बनाई है 1992 में, ठीक है। फिर वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट जो है उसको अमेंड किया गया था ताकि हम सेंट्रल जू अथॉरिटी को जो है वो बना सके। तो जो सेंट्रल जू अथॉरिटी जो स्टैट्यूटरी बॉडी है वो स्टैट्यूटरी बॉडी किससे बनी है? वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट की वजह से, ठीक है।
नेक्स्ट टॉपिक, नेक्स्ट हमारा जो है वो है एशिया, एशियाटिक लायंस, क्योंकि जो है लायंस न्यूज़ में आ गए हैं तो इसको भी देख लेते हैं। इनको हम कहते हैं एशियाटिक लायन को पैंथेरा लियो लियो, इसको इंडिया में कहा जाता है। अब ये वैसे तो जो रिस्ट्रिक्टेड हैं गिर फॉरेस्ट में, लेकिन ज़ू में तो ऑफकोर्स इसको हम मूव कर सकते हैं, तो इसको हैदराबाद के ज़ू में भी रखा गया था। उन, उन एट लायंस को जो है, एशियाटिक लायंस को जो है ये कोविड पॉजिटिव मिले हैं। वो आई यू सी एन की जो रेड लिस्ट है उसमें वो एंडेंजर्ड स्पीशीज़ हैं। नाइनटीन सेंचुरी तक तो ये Saudi Arabia, eastern Turkey, Iran, Mesopotamia, Mesopotamia मतलब इजिप्ट, तो उस एरिया में भी पाए जाते थे। फिर ये ईस्ट में हमारे इंडस रिवर से लेके बंगाल, नर्मदा रिवर जो है वहाँ से लेके सेंट्रल इंडिया तक ये पाए जाते थे, ठीक है। अब एक इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट ये है कि 2010 से लेके आज तक जो है ये एशियाटिक पॉपुलेशन जो है वो, एशियाटिक लाइन की जो पॉपुलेशन है वो स्टेडिली इंक्रीज हो रही है। तो UPSC जो है उसको ऐसे स्टेटमेंट से बहुत प्यार है, वो ऐसी आपको स्टेटमेंट दे देगी क्योंकि आप सोचोगे कि एंडेंजर्ड स्पीशीज़ है तो इसमें वो लिख देंगे कि the population of Asiatic lion has been steadily decreasing since 2010। तो वो स्टेटमेंट गलत होगी क्योंकि ऐसे क्वेश्चंस आते हैं प्रीलिम्स में, जब वो ऐसी स्टेटमेंट डाल देते हैं तो आपको लगता है कि एंडेंजर्ड स्पीशीज़ है, आपने यही सिर्फ याद किया होता है तो आपको लगता है कि एंडेंजर्ड है तो इसका मतलब ये डिक्रीज ही हो रही होगी पॉपुलेशन, लेकिन जो है इसमें पॉपुलेशन इंक्रीज हो रही है फिर भी वो एंडेंजर्ड स्पीशीज़ है। अब इंडिया ने ना एक एशियाटिक लायन कंजर्वेशन प्रोजेक्ट भी चलाया है 2019 में, ताकि प्रोटेक्ट कर सके, कंजर्व कर सके जो हमारी एशियाटिक लायन की जो पॉपुलेशन है उसको प्रोटेक्ट करने के लिए कंजर्वेशन जो प्रोजेक्ट ये चलाया गया है, ठीक है। अब ये एक सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम है development of wild life habitat, उसके थ्रू जो सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम है उसके थ्रू जो है इस प्रोजेक्ट को फंड किया जा रहा है। इसमें हैबिटेट इंप्रूवमेंट के मेजर्स लिए जा रहे हैं, उनको पानी जो है अवेलेबल कराया जाए time to time, wild life crime cell ताकि उनकी पोचिंग ना हो सके। फिर ग्रेटर गिर रीजन पे एक, एक टास्क फोर्स को भी बनाया गया जो कि इनका ध्यान रख रही है, ठीक है। जीपीएस बेस्ड ट्रैकिंग सिस्टम है जो कि हम एनिमल की जो है मूवमेंट को ट्रैक कर सकते हैं कि वो कहाँ घूम रहे हैं, मर तो नहीं गए, सारा उससे पता लगता रहता है। फिर एक ऑटोमेटेड सेंसर ग्रिड भी है जिससे जिसमें magnetic sensors, movement sensors, infrared heat sensors, इन सब से हमको पता लगता रहता है कि जो एशियाटिक लायन है वो मूवमेंट कहाँ पर कर रहा है, किसी गलत जगह तो नहीं जा रहा जहाँ पर उसकी जो है लाइफ को थ्रेट, कोई थ्रेट हो, ठीक है। तो ये इसके ऊपर हम ध्यान रख पाते हैं इसके लिए, इसी के थ्रू, ठीक है। तो ये हमारा एशियाटिक लायन का टॉपिक था। Next topic is malaria vaccine. तो अभी तक तो वैसे कोई मलेरिया की जो है वो प्रूवन वैक्सीन नहीं है, लेकिन एक वैक्सीन जो है जिसका 77% एफिकेसी रेट आया है, तो वो अब जो है उसको जो है वो प्रॉमिसिंग रिजल्ट्स आ रहे हैं उसके फेज़ टू ट्रायल्स में, क्लिनिकल ट्रायल्स में, ठीक है। तो ये वैक्सीन के बारे में थोड़ा सा देखते हैं। इसका नाम है R two one matrix M vaccine, ठीक है। ये पुरानी एक फॉर्म ऑफ वैक्सीन है जिसको आर टी एस एस कहते हैं, जो कि तीस साल से पिछले बनाई जा रही है, ठीक है। इन जो Walter Reed Institute of Research, GlaxoSmithKline, G S K तो आपको पता है एक फार्मा कंपनी है, फिर Bill and Melinda Gates Foundation, ठीक है, ये सारे मिल के तीस साल से एक वैक्सीन बना रहे हैं आर टी एस एस। तो उसी का एक मॉडिफाइड वर्जन है ये। और ये क्या करती है ये वैक्सीन, जो न्यू वाली वैक्सीन जो जिसके सेवेंटी सेवन परसेंट एफिकेसी है, ये जो प्लाज्मोडियम है जो कि मलेरिया का जो पैरासाइट है जिसकी वजह से मलेरिया होता है, उसको उसके अंदर जो प्रोटीन है जो कि आपके ह्यूमन लिवर को टारगेट करेगा जाके, उसको रोकने का काम करती है, ठीक है, ताकि आपका लिवर जो है वो ख़राब ना हो और आपको के लिए जो मलेरिया है वो फेटल ना हो, ठीक है। तो ये बेसिकली हमारे लिवर को प्रोटेक्ट करने के लिए जो जो वायरस है या पैरासाइट है बेसिकली, ये तो पैरासिटिक जो इन्फेक्शन है ना, तो पैरासिटिक डिसीज़ में उसके जो प्रोटीन है जो प्लाज्मोडियम फैल्किपरम का, उसके जो जो कि हमारे लिवर को टारगेट करता है, उसको ये टारगेट करती है, सो that हमारे लिवर को ये प्रोटीन जो है या जो ये पैरासाइट है वो हमें टारगेट ना कर पाए और हमारा जो जान बच जाए, ठीक है। अब आर टू वन जो मैट्रिक्स एम, ये वैक्सीन वही वैक्सीन है जिसको यूनिवर्सिटी ऑफ ऑक्सफोर्ड बना रही है, ठीक है। आपकी जो ये अभी कोविशील्ड है उसको भी यूनिवर्सिटी ऑफ ऑक्सफोर्ड में ही बनाया गया है, ठीक है। और उसकी प्रोडक्शन, इस वैक्सीन की भी प्रोडक्शन और हमारी जो कोविशील्ड उसकी भी प्रोडक्शन जो है वो सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया कर रहा है, ठीक है। तो अब हमारे जो है सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया जो है वो कोविशील्ड की भी प्रोडक्शन कर रहा है और ये जो है इस are to one matrix M की भी प्रोडक्शन वही कर रहा है, ठीक है। अब मलेरिया के बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं। मलेरिया जो है वो एक मस्कीटो बॉर्न इन्फेक्शियस डिसीज़ है जो कि पैरासिटिक प्रोटोज प्रोटोजोन्स, जो सिंगल सेल्ड हमारे माइक्रो ऑर्गेनिज्म होते हैं प्रोटोजोआ, उनसे ये जो है वो जो है ये डिसीज़ निकलती है, ठीक है। प्लाज्मोडियम टाइप जो हमारे जो प्रोटोजोन्स हैं उनसे ये डिसीज़ होती है। अब इसमें होता क्या है, फीवर होएगा थोड़ा सा, आपको टायर्डनेस होगी, वॉमिटिंग होगी, हेडेक होगी और in extreme cases yellow skin, seizure या कोमा या फिर डेथ भी हो सकती है, मतलब फेटल भी हो सकता है आपके लिए। अब कोई जो है बेसिकली कोई फुल प्रूफ कोई मेडिकेशंस तो नहीं है अभी इसके लिए, कोई फुल प्रूफ वैक्सीन भी नहीं है। ऑफकोर्स जो ये नवी वैक्सीन बनी है ये अभी क्लिनिकल ट्रायल्स पे जो है फेज़ पे ही है, अभी कोई है अप्रूव नहीं हुई है इसके लिए, तो इसके लिए अभी कोई वैक्सीन भी नहीं है, ठीक है। ज़्यादातर ये मलेरिया वहाँ पर होता है जहाँ पर हाई ह्यूमन पॉपुलेशन डेंसिटी होती है, जहाँ पर ये एनोफिलिस मस्कीटो की पॉपुलेशन ज़्यादा होती है, ठीक है। इसी से होता है ना, आपको पता ही है ये तो, ठीक है। ट्रांसमिशन भी उसी एरिया में ज़्यादा होगा जहाँ पर डेंस पॉपुलेशन भी रहती है और ये मस्कीटो की भी जो है प्रेवलेंस ज़्यादा है वहाँ पर, ठीक है। नेक्स्ट टॉपिक हमारा है एबोला। तो डी आर कॉन्गो जो है, Democratic Public Republic of Congo, उसने डिक्लेयर किया है कि जो एबोला आउटब्रेक जो अभी रिसेंटली हुआ था लास्ट 2019 में, तो उसके ऊपर उन्होंने जो है वो कंट्रोल एस्टेब्लिश कर लिया है और वो एंड हो गया उस एबोला आउटब्रेक का।
अब इसमें ट्वेल्व पीपल जो है वो ईस्टर्न प्रोविंस में जो है वो इन्फेक्ट हुए थे और उसमें से सिक्स जो है उनकी डेथ हो गई थी। तो एबोला की एक वैक्सीन है मर्क, मर्क नाम की जो वैक्सीन एबोला के टाइम जो केस में दी जाती है, उसी वैक्सीन से इस आउटब्रेक के ऊपर जो है वो कंट्रोल एस्टेब्लिश कर लिया गया है, ठीक है। अब एबोला है क्या? एबोला है, इसको हम कहते हैं एबोला हेमोरेजिक हेमोरेजिक फीवर, ठीक है। तो ये एक सिवियर फॉर्म ऑफ डिसीज़ है जिसमें कि जो कि फेटल हो सकती है। अब इसमें फेटेलिटी रेट इतना हाई है, ऑलमोस्ट फिफ्टी परसेंट तक जो है वो एवरेज इसका फेटेलिटी रेट है। मतलब दो अगर लोगों को हुआ तो उसमें से एक लो एक पर्सन की डेथ हो सकती है, ठीक है। अब 2014 से लेकर 2016 के बीच में वेस्ट अफ्रीका रीजन में सबसे बड़ा लार्जेस्ट एबोला आउटब्रेक हुआ था और since the discovery of this virus, ठीक है। अब वायरस कौन सा है इसमें? फिलोविरिडे, फिलोविरिडे, ठीक है। अब इसके भी तीन तरह हैं, अब तीन तरह टाइप के हैं, ठीक है। क्योवा वायरस, मार्गुबू, मार्बुर्ग वायरस। अब उसमें से जो एबोला वायरस है उसके भी फाइव स्पीशीज़ हैं, ठीक है। अब आपको ये नाम याद रखने की ज़रूरत नहीं है इतने सारे, बट आपको इतना पता होना चाहिए कि फिलोविरिडी जो वायरस स्पीशीज़ है उसी का ही एक फॉर्म फॉर्म ऑफ वायरस जो है वो एबोला वायरस है। अब ये अफेक्ट कैसे करता है? ये sudden fever, intense weakness, muscle pain और सोर थ्रोट देता है। और ये इसमें क्या होता है आगे, वॉमिटिंग, डायरिया, इंटरनल और एक्सटर्नल दोनों तरह बॉडी के अंदर भी और बॉडी के बाहर भी ब्लीडिंग हो सकती है। और जो इसमें पर्सन होता है, जो पेशेंट होता है बेसिकली, वो डिहाइड्रेशन और मल्टीपल ऑर्गन फेलियर की वजह से मर जाता है, ठीक है। ट्रांसमिशन कैसे होता है? वाइल्ड एनिमल्स से ट्रांसमिशन होता है इसका, चिंपैंजीज, गोरिल्ला या फ्रूट बैट। अब सबसे ज़्यादा इसमें कहा जा रहा है कि जो फ्रूट बैट्स हैं वो जो है वो सबसे ज़्यादा जो एबोला वायरस के होस्ट होते हैं, नेचुरल एबोला वायरस के होस्ट होते हैं, ठीक है। तो उन्हीं से सबसे ज़्यादा ये ट्रांसमिट होता है। अब आप एवरेज फेटेलिटी रेट देखो इसका ऑलमोस्ट फिफ्टी परसेंट है, तो मतलब दो हर दो में से एक परसेंट जो है वो उसकी डेथ हो जाती है जो एबोला वायरस से इन्फेक्ट होता है। ट्रीटमेंट है क्या है? ट्रीटमेंट कोई इसका, जैसे अभी कोविड का कोई भी फुल प्रूफ ट्रीटमेंट नहीं है, वैसे ही इसका भी कोई फुल प्रूफ ट्रीटमेंट नहीं है। रिहाइड्रेशन या फिर कुछ थेरेपेटिक जो है वो ट्रीटमेंट किए जाते हैं, ड्रग थेरेपीज़ या इम्यूनोलॉजिकल थेरेपीज़ की जाती हैं। जैसे अब हम अभी कोविड में भी हम जो है कभी रेमडेसिविर दे रहे हैं, जो ऑफकोर्स रेमडेसिविर जो है वो भी एबोला के टाइम पर दी गई थी, लेकिन वो कोई खास जो है उसका इफेक्ट नहीं दिखा हमको एबोला में। वैसे ही जो है कोविड में भी अभी जो है ऐसी कुछ दवाइयाँ दी जा रही हैं, एंटीवायरल ड्रग्स दिए जा रहे हैं, जो कि बहुत क्वेश्चनेबल है उनकी क्रेडिबिलिटी कि वो अफेक्ट कर भी रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, ठीक है। ऐसे ही कोई फुल प्रूफ ट्रीटमेंट इसकी अभी तक नहीं है, कोई वैक्सीन भी अभी तक नहीं बनी है इसकी, ठीक है।
जो कि I am sorry vaccine इसकी बनी हुई है, मर्क्स एबोला वैक्सीन जो है वो इसकी वैक्सीन बनी हुई है, मलेरिया की कोई वैक्सीन नहीं बनी है, ठीक है। तो जो मर्क, मर्क की वैक्सीन है एबोला वैक्सीन, उसी के बेसिस पर जो है डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो में जो है ये कंट्रोल कर लिया गया है, ठीक है। कोई एंटीवायरल ड्रग इस पर अभी तक काम नहीं हुआ है। रेमडेसिविर जो है वो बेसिकली जो है वो यूज़ किया गया था, लेकिन वो इसके, इसके ऊपर जो है वो काम नहीं कर पाया है, ठीक है। So these were our topics for today. We'll meet next time with new topics. Until then, goodbye and take care.